आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ गर्मियों में शरीर को ठंडक पहुंचाने के लिए एक बहुत ही शानदार सी शरबत की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। हेलो एवरीवन, मैं हूँ विजय और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। इस शरबत में सबसे पहले हम एक प्रीमिक्स बना के रेडी करेंगे। उसके बाद मैं इस शरबत को आपको दो तरह से बनाना बताऊंगी और वो भी सारी चीजें आपके घर में इजीली अवेलेबल रहेंगी। चलिए फिर रेसिपी को शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे ये आधा कप सौंफ लिया है और जितना मैंने सौंफ लिया है उतना ही मैं यहाँ पे ये मिश्री ऐड कर रही हूँ, जिसे कि खड़ी शक्कर भी बोला जाता है। मिश्री की तासीर काफी ठंडी रहती है, तो गर्मियों में इसका शरबत पीना काफी फायदेमंद रहता है। इसमें सात से आठ काली मिर्च ऐड करेंगे और इसके साथ इसमें ऐड करेंगे दो इलायची। यहाँ पे मैं इलायची के सिर्फ दानों का ऐड करूंगी, छिलका निकाल दूंगी। काली मिर्च और इलायची ऐड करने से शरबत का फ्लेवर जो है वो काफी एनहांस हो जाता है, तो इसे ऐड करके जरूर देखिएगा। और अब इसमें ढक्कन लगा के बिल्कुल बारीक सा ग्राइंड कर लेना है। और यहाँ पे ये हमारा शरबत प्रीमिक्स रेडी हो गया है। तो अभी इस प्रीमिक्स को एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लेंगे। छह से सात महीने तक ये बाहर भी खराब नहीं होता, फ्रिज में रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो इस तरह से अगर आपने ये प्रीमिक्स बना के रेडी कर लिया तो पूरी गर्मी आप इस शरबत का आनंद उठा सकते हैं बिल्कुल मिनटों में। चलिए फिर देख लेते हैं शरबत को बनाना किस तरह से है। मैंने यहाँ पे ग्लास लिया है और उसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जो हमने शरबत प्रीमिक्स बना के रखा है। प्रीमिक्स आपको ग्लास के साइज के अकॉर्डिंग ऐड करना है। अगर इतना ऐड करने से शरबत में मिठास नहीं आती तो टेस्ट करके थोड़ा सा पाउडर और ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ ऐड कर देंगे वन पिंच काला नमक, साथ में एक चुटकी से भी कम सादा नमक, वन फोर चम्मच भुने जीरे का पाउडर, साथ में दो तीन पत्तियां पुदीना की मैंने बिल्कुल बारीक बारीक सा तोड़ लिया है, वो ऐड कर देंगे। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे ठंडा पानी। एक बार सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। अगर शरबत में मिठास थोड़ी सी कम है तो यहाँ पे प्रीमिक्स पाउडर थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। और अभी इसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे नींबू का रस, टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा आइस क्यूब ऐड करके इसको और ठंडा कर सकते हैं। यहाँ पे ये हमारा सिंपल सा फर्स्ट टाइप का शरबत जो है वो रेडी हो गया। गर्मियों में ये शरबत पीने से शरीर में तो ठंडक मिलती ही, साथ में ये काफी गुणकारी भी है। तो इस गर्मियों में आप इस प्रीमिक्स को रेडी करके इस शरबत को एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए सेकेंड मेथड देखते हैं कि दूसरे तरीके से हमें इस शरबत को किस तरह से बनाना है। तो अभी मैं आपसे सेकंड मेथड शेयर कर रही हूँ। दूसरे तरीके से आप इस शरबत प्रीमिक्स को यूज करके कैसे शरबत बना सकते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ये एक चम्मच सब्जा के बीज लिए हैं। तो इस सब्जा के बीज को दस से पंद्रह मिनट शरबत बनाने से पहले आपको सोक करके रख देना है। इस चिया सीड के बहुत ही फायदे हैं हमारे शरीर के लिए। एक तो वेट लॉस में हेल्प करता है, दूसरा इससे कब्ज, कॉन्स्टिपेशन ये कम करता है, साथ में जो हमारे पेट में एसिडिटी या जलन वगैरह की समस्या रहती है उसको भी कम करता है। तो गर्मियों में इसका भी काफी हेल्थ बेनिफिट है। तो जो दूसरा शरबत बनाएंगे उसमें इस चिया सीड का यूज करके और शरबत रेडी करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने पहले ही चिया सीड को सोक करके रख दिया था। सोक होने के बाद ये देखिए इस तरह के टेक्सचर में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो अभी इसे साइड में रखते हैं। तो अभी मैंने एक खल लिया है और उसमें ऐड कर देंगे सात से आठ पत्ती पुदीना की और इसके साथ मैंने यहाँ पे नींबू के छिलके लिए दो छोटे टुकड़े, उसको ऐड कर देंगे और इन दोनों को हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा सा क्रश कर लेना है। इस तरह से जब आप पुदीना और नींबू के छिलके को थोड़ा सा क्रश करते हैं तो नींबू के छिलके का जो ऑयल है वो रिलीज होता है और इससे शरबत में काफी अच्छा सा फ्लेवर डेवलप होगा। तो बस हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा क्रश कर लेना है।
और अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अब इस क्रश को छान लेंगे। इस तरह से शरबत बना के देखिएगा, काफ़ी अलग तरह का शरबत बन के रेडी होता है। और अब इसमें ये सोक किया हुआ चिया सीड ऐड कर देंगे। तो मैं एक एक चम्मच यहाँ पे ऐड कर रही हूँ, वैसे आपको जितना पसंद है टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और अभी इसमें ऐड कर देंगे वन फोर चम्मच के करीब काला नमक। इसके साथ ही इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच नींबू का रस, एक एक चम्मच शरबत प्रीमिक्स, आइस क्यूब और उसके साथ ही इसमें ऐड कर देंगे ठंडा पानी। और अभी एक बार सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसके साथ ही ऊपर से थोड़ी सी पुदीना की पत्तियां तोड़ के ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे हेल्थ बेनिफिट से भरपूर ये हमारा दूसरे तरह का शरबत रेडी हो गया है। तो इस तरह से आप भी इस प्रीमिक्स को रेडी कर लीजिए और गर्मियों में ठंडक देने वाले इस शरबत का हेल्थ बेनिफिट आप भी उठाइए। तो इस शरबत को एक बार ट्राई करिए और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thanks for watching, stay connected.